और भी चैंपियंस, क्या हाल चाल? शुरू किया जाए आज का ये सेशन जो कि बहुत क्रिटिकल है। Let me tell you, अभी अभी मैं चैट पढ़ रहा था, एक बच्चा कहता कि सर आ, मैं चाहता तो नहीं तुक्के मारना, बुरा भी लग रहा पर मैं ये सेशन देख रहा हूँ, शायद शायद कुछ हो जाए। Let me tell you first of all, बुरा मानने की कोई बात नहीं, आप अपने भाई पे पूरा विश्वास रख सकते हैं, आप करते भी हैं। इस चैनल पे मैं आपको ऐसी कोई बात नहीं बताऊंगा जो भी आपको एग्जाम में खराब रिजल्ट की ओर लेके जाए। tukka strategy भी जो बताऊंगा वो इस तरह से बताई जाएगी कि वो आपको प्लस मार्क्स देगी। ये जो प्लस फोर्टी मार्क्स लिखे हैं ना, ये आउट ऑफ एक्सपीरियंस बता रहा हूँ। ये सेशन मैंने लास्ट ईयर भी किया था, उसी को और इम्प्रूव करते हुए और चीज़ों को इंकॉर्पोरेट करते हुए आज कर रहा हूँ। Let me tell you, last year भी इस सेशन पे करीबन साढ़े चार लाख के आसपास व्यूज़ थे और कमेंट्स में जाके पढ़ना, हर एक दूसरे बच्चे ने लिखा है कि कम से कम 35 मैक्स टू मैक्स करीबन 60 62 के आसपास मार्क्स का फ़ायदा हुआ है बच्चों को इस सेशन का। तो ये सेशन बहुत क्रिटिकल है। और हाँ, बिल्कुल भी अपने आप को ये नहीं बताना कि यार क्या मैं तुक्का मारूंगा यार, नहीं, मैं खुद तुम्हें कहता हूँ तुक्का नहीं मारना चाहिए। आपको जो सॉल्व कर पाते हैं, आंसर निकाल पाते हैं, वही करना है। आज यहाँ पे जो चीज़ें बताने वाला हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उसमें बताया जाएगा कि कहाँ पे तुक्का नहीं मारना है, कहाँ पे मार देना है, और अगर मारना है तो किस तरह से मारना है। Everything I will tell you and let me tell you, दस questions पे आप एक स्ट्रेटजी अपनाएंगे जिसके थ्रू आपको प्लस फोर्टी मिलने वाले हैं। Are you ready? शुरू किया जाए। Love you very much, God bless you. Exactly logically बात करेंगे, कुछ पैटर्न को ऑब्जर्व करेंगे, कुछ लॉजिक की बात करेंगे, कुछ प्रोबेबिलिटी की बात करेंगे, everything. I will also bust some myths as well. कुछ मिथ्स भी हैं तुक्के को लेके, उसको बस्ट भी करूंगा मैं आज मैथमेटिकली। यस सर। तो सबसे पहले हाँ एक बात बता दूं, अगर अभी तक आपने अपने आप को चेक नहीं किया कि आप कहाँ पे स्टैंड करते हैं, पहले वो ज़रूर कर लीजिए। अगर आपके ऑलरेडी जो मॉक टेस्ट में उतने उसमें इतने मार्क्स आ रहे हैं कि आप ऑलरेडी 170 180 क्रॉस कर रहे हैं, तो बिलीव मी आप एक अच्छी सिचुएशन में हैं। और उस समय पे कितने तुक्के मारने हैं ये मैं आपको सेशन के एंड में बताऊंगा। बट अगर अभी आपके मार्क्स 100, 120, 130, 140 इनके अराउंड रहते हैं तो ये सेशन बहुत क्रिटिकल है, क्योंकि ये डायरेक्टली अबाउट 40 मार्क्स उसमें ऐड कर देगा। अगर अभी तक आपने चेक ही नहीं किया है, डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक ऐड किया है AIMT का। ये वाला लिंक आपको एक ऐसे टेस्ट की ओर लेके जाएगा जो कि 2000 पिछले जो 4-5 साल के PYQs हैं उन्हीं में से एक टेस्ट बनाया गया है। इस टेस्ट को आप दे सकते हैं देखने के लिए कि आप कहाँ पे स्टैंड करते हैं। इसी लिंक में आप जब टेस्ट देंगे ना, उसमें एक टूल ऐड कर दिया गया है Rank Predictor. तो इस टेस्ट में आपके जितने मार्क्स आएंगे ना, उससे आपको पता लग जाएगा इस समय आप ऑल इंडिया लेवल पे कितना रैंक कर पा रहे हैं। और बिलीव मी, जो tukka strategy मैं सिखाऊंगा यहाँ पे आप यूज़ करना और आपको इमीडिएट अपने रैंक में एक अच्छा जंप दिखेगा टॉप की ओर जाते हुए। अगर आप ऑलरेडी टेस्ट दे चुके हैं, बहुत सारे पीवाईक्यू सारे लगा चुके हैं, तो आप टेस्ट को स्किप करके डायरेक्टली इस टूल को यूज़ कर सकते हो। ये टूल भी डिस्क्रिप्शन में है, Rank Predictor के नाम से। इस टूल को ओपन करिए, डिटेल भरिए, आपके कितने मार्क्स आते हैं, आपने जो टेस्ट दिए हैं वो एवरेज मार्क्स भरिए, and this tool will tell you कि आप इस समय ऑल इंडिया रैंक कितने पे खड़े हैं। तो ये दो टूल आप ज़रूर यूज़ करिए पहले देखने के लिए कि आप ऑलरेडी कहाँ पे स्टैंड कर रहे हैं, राइट। दोनों के लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अब शुरू करते हैं आज का सेशन। पटाख से शुरू किया जाए। एवरीबॉडी हाई एंड एनर्जी कर दो, लाइक करना मत भूलना, लाइक फटाफट करो। सबसे पहले लाइक करना है आपने आते ही, क्योंकि this is something you need a positive mindset to learn few actually a new skill. ये स्किल आपको पहले किसी ने बताई नहीं होगी, और हाँ अगर मैं बता रहा हूँ मतलब लॉजिकल होगी और ये फायदेमंद होगी, ये आपको नेगेटिव की ओर लेकर नहीं जाएगी, राइट। इतना भरोसा आप मेरे पर करते हैं। तो फटाफट अच्छे टेम्परामेंट के साथ सेशन शुरू करते हैं। <clears throat> कुछ क्वेश्चन दिखा दूं पहले। ये कुछ क्वेश्चन है जिसका डेफिनेट इंटीग्रेशन बहुत अच्छा है वो इसको आराम से कर देगा, जिसका खास अच्छा नहीं है वो इसको शायद छेड़ेगा भी नहीं। Well let me tell you, आज इस सेशन, इस सवाल को बिना सॉल्व किए इसका करेक्ट आंसर हम मार्क करेंगे आज। सेम ऐसे ही ये सवाल जिसकी न्यूटन आइडेंटिटी बहुत अच्छी है और उसने फर्दर उसके बहुत सारे केसेस स्टडी किए हुए हैं, वो इस सवाल को कर पाएगा, उसका भी जोर लगेगा, let me tell you. But जिसकी न्यूटन आइडेंटिटी उतनी ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है उसको ये सवाल में शायद देखते ही लगेगा मुझे छोड़ देना चाहिए। आज इस सवाल को बिना सॉल्व किए हम इसका करेक्ट आंसर निकाल देंगे। ऐसे ही बहुत सारे सवाल मैं यहाँ पे और भी लेके आया हूँ, बहुत सारे सवाल जो शायद देखने में लगते हैं कि यार ये तो अपने बस का नहीं है, ऐसे सवालों को हम करेंगे और कम से कम आपके पेपर में ऐसे दस सवाल होंगे। ये मैं नहीं, ये डाटा कहता है। पर सब्जेक्ट तीन से चार सवाल हर सब्जेक्ट में, हर पेपर में आते हैं, जो कि बिना सॉल्व किए, या कह लो कि आपसे जो सॉल्व नहीं हो रहा है, आपको आता नहीं है, उसको आप सही मार्क कर सकते हैं। ये उनमें से कुछ एग्जाम्पल यहां रख रहा हूं, उनको हम पटाख से सॉल्व करेंगे आज। लव you to Shera, God bless you. Myself Arvind Kalia sir. जो बच्चे नए हैं बता दूं, सारे बच्चे मुझे भाई कह के बुलाते हैं। एक बार हैशटैग मेरा भाई हो भी जाए चैट में, ताकि नए बच्चे को पता लग जाए कि yes you can treat me as your elder brother, because actually that's the way I feel for you all. So I see you as my younger brother sisters, और उसी तरह से उसी सिंसेरिटी और डेडिकेशन और एक्चुअल इंटेंट के साथ मैं आपको चीज़ें सिखाता हूँ इस चैनल पे, राइट। और हाँ, सब्सक्राइब ज़रूर करके रखना, सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है, वरना इंटीमेशन नहीं मिलता आपको सेशन का और वो लेट हो जाता। अब ये सेशन आप JEE Main वन के बाद देखेंगे तो JEE Main वन में आप जो फ़ायदा उठा सकते थे वो रह जाएगा। तो एक बार चेक कर लेना कि क्या मैंने सब्सक्राइब किया हुआ है, वो बटन चेक कर लीजिए सब्सक्राइब वाला। तो चलो सबसे पहले तो what is the right and wrong time for tukka.
तुक्का मारना सीखने से पहले ज़रूरी यह है कि तुक्का कब मारा जाता है, कब नहीं मारा जाता है। कभी भी तुक्के को अटेम्प्ट करते समय नहीं मारा जाता। यानी कि आप सवाल सॉल्व कर रहे हैं, आपका फर्स्ट राउंड ऑफ सॉल्विंग है, आप सॉल्व करते जा रहे हैं, आपको फील आई यार ये ठीक लग रहा है पर आंसर नहीं आया, मार्क कर देता हूं, रॉन्ग। कभी भी तुक्के को बीच बीच में से नहीं मारना। रीजन बीइंग इससे आपके पास ट्रैक नहीं रहता कि आपने कितने तुक्के मार दिए, और फाइनली कुछ जगह पे आप सही तुक्के मारते तो कुछ जगह पे गलत तुक्के हो जाते हैं और नेट मार्क्स नेगेटिव में चले जाते हैं। What is the right time? Right time जो है वो आपका एक अटेम्प्ट, आपने जो पेपर सॉल्व कर लिया, बचे हुए 20-30 मिनट्स का टाइम होता है जहां पे आप तुक्का मारते हैं। तो तुक्का कभी भी सॉल्व करते समय नहीं मारना, अटेम्प्ट पहले करिए, देखिए आपने कितना सॉल्व कर लिया, अब देखिए अब टाइम है तुक्का मारने का कि कहां पे तुक्के मारने की जरूरत है या मारा जा सकता है। Number one. Number two, different questions are independent events. तो अगर आपको कोई कहता है यार वन बाय फोर प्रोबेबिलिटी होती है, बारह तुक्के मारो तीन तो लग ही जाएंगे, तो भैया आठ जो थे माइनस वन हुए तो तीन के क्या कहते हैं चार जो थे बारह बोले ना मैंने बारह, हाँ नौ अगर माइनस वन हुए तो तीन के प्लस बारह मिल गए, बल्ले बल्ले हो गई। गलत, ये प्रोबेबिलिटी यहां काम नहीं करती। Every question is an independent event. If you are students of mathematics you understand independent event. तो पहला क्वेश्चन और दूसरा क्वेश्चन उसका आपस में करेक्ट या रॉन्ग होने का कोई रिलेशन नहीं होता। तो प्लीज इस, इस प्रोबेबिलिटी के साथ मत जाइएगा कि चार तुक्के मारेंगे, मोस्ट लाइकली एक तो लगी जाएगा। ये गलत होता है, मैथमेटिकली गलत होता है। One myth busted. Then never go for, अब आते हैं तरीके तुक्के मारने कैसे हैं। सबसे पहला जो सबसे कॉमन तरीका है, आप में से कुछ बच्चों को शायद पता होगा, नेवर गो फॉर एक्सट्रीम और कंप्लीटली डिफरेंट ऑप्शंस। कभी भी उस ऑप्शन पे मार्क मत करिए आप जब तुक्का मारने जा रहे हैं जो बिल्कुल ही अलग सी है। जैसे कि अगर ये क्वेश्चन की बात करें, इसमें अगर आप वन को देखें, थर्टी फोर को देखें, ये बिल्कुल एक्सट्रीम जा रहे हैं, एक बहुत ही छोटा है और एक बहुत ही बड़ा है। तो अगर इसमें तुक्का मारना है तो मैं इन दोनों में से ही कुछ तुक्का मारना चाहूंगा, वरना नहीं मारना चाहूंगा। इसमें देखते हैं, अभी मैं आपसे पूछूंगा, आप आंसर देंगे, टेंशन ना लीजिए। इसमें भी देखिए, मैं नाइन को तुक्का नहीं मारूंगा और मैं सेवन ट्वेंटी नाइन को तुक्का नहीं मारूंगा। अभी मैंने सवाल पढ़ा भी नहीं है, राइट। अभी मैं आगे जाके ये भी बताऊंगा कि लॉजिकली कैसे प्रोसीड करते हैं। पहले तो मैं वो ऑप्शन रिजेक्ट करवा रहा हूं जिनको आप स्ट्रेट अवे रिजेक्ट कर सकते थे। एक्सट्रीम ऑप्शंस को कभी भी तुक्के में कंसिडर नहीं करना। तो बताइए आप इसमें क्या तुक्का मारना चाहेंगे और इसमें क्या तुक्का मारना चाहेंगे, और अभी के अभी दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा कि आप में से कितने बच्चे सही डायरेक्शन में जा पा रहे हैं। धीरे धीरे हमने अभी ये दो रिजेक्ट किए थे, तो ये दो एक्सेप्ट किए थे, इसमें से भी फर्दर एक पे कैसे आना है वो भी हम by the end of session सारा सीख लेंगे। धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप प्रोसीड करेंगे। तो बच्चों ने आंसर अपने दे दिए, आओ देखते हैं कितनों के सही कितनों के गलत। तो इसमें आंसर है सी सेवनटीन और इसमें आंसर है ए एटी वन। अपने मार्क्स बना लीजिए।
इधर सी और इधर ए, मैं देखा हूं काफी बच्चों ने सी और ए ही आंसर दिया था, कुछ ने ए भी मार्क किया था पहले। अब आती है दूसरा तरीका, धीरे धीरे हम ऑप्टिमाइज करते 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 by the end of session ये जानने वाले हैं कैसे दो रिजेक्ट किए, फिर दो में से कैसे एक एक्सेप्ट किया। अभी आप दो में से एक जो एक्सेप्ट कर रहे हैं काइंड ऑफ थोड़ा तुक्का ही मार रहे हैं, इसको फर्दर रिफाइन करेंगे। चलो, always go for all of above और both S one S two. Basically all of above या नन ऑफ अबव, ये काफी बार आंसर होते हैं और उनमें से भी ऑल ऑफ अबव ज्यादातर सही होता है। और ऐसे मैं आपको 2023 के बहुत सारे सवाल अभी दिखाने वाला हूं। जैसे कि ये सवाल आ गया, अभी मैंने सवाल पढ़ा भी नहीं, मैं सॉल्व भी नहीं कर रहा, सॉल्व करने की बातें सेशन के एंड के टुवर्ड करने वाला हूं। पहले सिर्फ मेयर फर्स्ट तरीके बता रहा हूं जहां से आप एक दो ऑप्शन तो डायरेक्टली रिजेक्ट मारेंगे। Only R one, only R two, both R one R two and both R one R two are not equivalence. तो मैं सी या डी में से ही कुछ मार्क करने वाला हूं, उसमें से भी ज्यादा मेरे चांसेस रहेंगे कि मैं बोथ यस के साथ जाने वाला हूं, बोथ, बोथ नो के साथ जाने वाला शायद नहीं हूं। रेस्ट आपको पता है, मैं थोड़ा सा एक बार आर वन या are to को थोड़ा चेक करना चाहूंगा। आ जाइए, ये सवाल अगेन मैं इसे मार्क नहीं करूंगा, मैं इसे मार्क नहीं करूंगा, मैं इन दोनों में से ही कुछ मार्क करने वाला हूं। अपने अपने आंसर मार्क कर लीजिए। आफ्टर फाइव सेकेंड इन दोनों को मैं नेक्स्ट पेज पे लेके जाके आंसर दिखाऊंगा। और फिर से बता रहा हूं, अभी ये दो शॉर्ट लिस्ट किए, थोड़ी देर बाद इनमें से एक पे कैसे आना है मैं ये भी बताने वाला हूं। तो पहले तो डायरेक्ट शॉर्टकट्स लगा रहे हैं हम। आंसर सर सी और D, well you are right, क्या बात है चैंपियंस, बहुत बढ़िया। तो इसका answer yes it is C और इसका answer is D. Both are equivalence, both are true. जब भी ऐसी सिचुएशन आती है only one, only two, none या बोथ, तो बोथ वाला आंसर ही सही देखा गया है। और ये एक बार नहीं, 2023 के पी वाई क्यू दिखा रहा हूं, अभी बहुत सारे दिखाऊंगा, उनमें हर बार ऐसा होता है। आइए ये सवाल थोड़ा सा प्रिसाइज करना शुरू करें अपने आप को, थोड़ा सा प्रिसाइज। जैसे कि सवाल को देखते पहले मैं ये तो काट दूंगा, अब आती है बात नाइदर होने वाला है या बोथ होने वाला हूं। पहले से ही मेरा इंक्लिनेशन बोथ के टुवर्ड है, बट थोड़ी बहुत मैथ्स तो मुझे आती है, थोड़ा बहुत तो मैं जानता हूं कि x n minus y power n जो होता है वो डिविजिबल होता है एक्स माइनस वाई से। यस और no, tell me in the chat, होता है या नहीं होता? हाँ सर, इतना तो रिजल्ट हमने याद ही कर लिया हुआ है। इस सेशन को अभी कभी दोस्तों से भी शेयर कर दो, हेल्दी कंपटीशन रखा करो यार, ठीक है। एटलीस्ट जिस दोस्त की आप केयर करते हो, जो आपका अच्छा क्लोज फ्रेंड है, जिससे आप एक फेयर कंपटीशन कर रहे हैं, उससे जरूर शेयर करिए। और लाइक करना मत भूल जाना, साथ साथ लाइक दबा दो, पहले पहले लाइक्स को उठा दो फटाफट। तुम बहुत लाइक करोगे मुझे और खुशी होती है यार, मैं ऐसे और सारे मेथड लेके आता हूँ। मतलब नहीं करोगे तो भी लेके आऊंगा, क्योंकि मैं तो भाई हूँ, बट तुम्हारी तरफ से जो बड़े भाई वाला प्यार है वो यहाँ से दिखता है, right. God bless you. Now अब मुझे पता था ये रिजल्ट, तो मैंने कहा यार ये वाला नंबर जो है 2023 माइनस 1999 9, 24 से तो डिविजिबल है। अब जो नंबर 24 से डिविजिबल है वो 8 से भी डिविजिबल है और 3 से भी डिविजिबल है। तो मुझे इतना तो पता था कि ये नंबर 8 से डिविजिबल होगा। तो क्या नाइदर आंसर हो सकता है? नो सर, नाइदर तो हो ही नहीं सकता। तो आंसर बचा डी। सबने आंसर दिया। एक बच्चे ने बी बोल दिया, ना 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 ना, मैंने वही कहा, ये तो पहले रिजेक्ट कर दिए, इनमें से यही होगा। या तो मैं दोनों को चेक करूंगा या फिर मैंने देखा कि इनमें से आना है, ये करेक्ट है तो मैं बोथ वाले को मार्क करूंगा। आंसर आया डी। दिस इज, बच्चों ने नंबर बना लिया अपने प्लस, ये प्लस करते जाओ, ये सारे के सारे 2023 के पी वाई क्यू हैं और तुम देखोगे हर एक सवाल में स्ट्रेटजी फिट बैठेगी। अब मैं यहाँ पे बहुत सारे सवाल दिखाऊंगा जस्ट टू टेल यू कि ये सिर्फ कुछ सवालों में नहीं, ऑलमोस्ट हर सवाल में लगता है। ये 2023 का सवाल, answer C both are true. ये 2023 का सवाल, answer B both are true. मैं दिखा रहा हूं तो आपको पता लगे कि हर बार होगा, सिर्फ ऐसा नहीं कि 3-4 क्वेश्चन मैं ले आया उसमें लग रहा है, हर जगह लगता है। Answer C both are true. Answer D all P Q and R, all P Q and R. Answer A both S one and S two are true. ये सारे सवाल दिखा रहा हूं। Answer D neither R one nor R two is an equivalence relation. जैसे ही बात आई हमें पता है इन दोनों में से आना है, ज्यादा चांसेस बोथ के रहते हैं, बट यहां पे जाकर जब मैं एक को चेक करूंगा आर वन या are to को, एक में सिमेट्रिक या ट्रांजिटिव या रिफ्लेक्सिव में दिक्कत आ जाएगी। जैसे ही एक में दिक्कत आई, मैंने कहा भैया बोथ तो हो नहीं सकता, तो हम नाइदर वाले को मार्क कर देंगे, पटाख। सबका कंसेप्ट क्लियर हो गया। ये सारे 2023 के सवाल है और ये सारे सवाल इसलिए दिखा रहा हूं ताकि हर में लगता है आपको विश्वास आ जाए। A and B both are topologies, tautologies. Option B neither is an equivalence relation. Again इसमें एक आपको चेक करना होगा, दोनों चेक कर पाएंगे तो मुझे आंसर पता होगा, वरना अगर एक चेक कर दिया तो बोथ और नन में से मैं मार्क कर पाऊंगा, आंसर इन्हीं में से कुछ आएगा। गॉड ब्लेस यू अभिनव, खुश रहो। अब आती है ये बात, जरा इस सवाल को देखिए। एक सवाल यहां मैंने, ओ मैंने कमेंट करना भूल गया। Now at the end of day हमें ये दिमाग में रखना है तुक्का है जो मैं बता रहा हूं, 10 बार पक्का लगेगा, बट हो सकता है 11वीं बार एक बार ना लगे। तो ये एक सवाल 2023 का जिसमें वो चीज़ नहीं हुई, बोथ या नाइदर नहीं आया, इसमें आंसर आया 34 बट नॉट 14। तो हमें एक चीज़ दिमाग में रखनी पड़ेगी, 10 सवाल अगर मैं कर रहा हूं तो उसमें से एक तो गलत अभी भी हो सकता है, क्योंकि at the end of day है तो ये tukka strategy, राइट, एग्रीड। यानी कि आपको सीधे ही जंप नहीं करना, पहले सवाल को सॉल्व करने की कोशिश करनी ज़रूर है, और अगर आप ऑप्शन को रिजेक्ट कर पा रहे हैं तो ज़रूर रिजेक्ट करना है। एम आई क्लियर? सारे चैट में हार्ट्स लगा दो और बता दो yes sir, thank you for telling this. देखो मैंने पहले बताया था मैं आपको कुछ भी गलत डायरेक्शन में लेके नहीं जाऊंगा। अगर मैं tukka strategy बताऊंगा तो बता रहा हूं कि तुक्के का तरीका है, ऐसे स्ट्रेटजी बताऊंगा कि 10 बार लगेगा, बट साथ में मेरा यह भी फर्ज है बताना कि एक बार नहीं भी लगेगा।
Am I clear? तो वो हमें केयरफुल भी रहना कि एक बार नहीं भी लग सकता। बहुत बढ़िया। तो एक एग्जाम्पल मैंने वो भी रखा है जहां पे ये स्ट्रेटजी काम नहीं की। अब आता है always go for one of two similar options. अगर चार ऑप्शन है जिनमें से दो सिमिलर दिख रही हैं, हर बार देखा गया कि आंसर उन्हीं में से था। अगेन पी वाई क्यू की बात करेंगे, सवाल मेरे सामने आ गया, अभी सवाल पढ़ नहीं रहा, पहले ऑप्शन देखे मैंने, exactly two solution, no solution, unique solution, unique solution. तो मुझे इतना तो पता कि अगर मैं इसको सॉल्व किए बिना जाने वाला हूं, इनमें से मैं मार्क करने वाला हूं। इधर भी देख लेते हैं, हाँ जी, इन दोनों में से अब मुझे पता है कि ये दोनों आपस में सिमिलर सिमिलर से हैं, राइट, और ये दोनों आपस में सिमिलर सिमिलर हैं, सॉरी आपस में सिमिलर सिमिलर हैं। नाउ लिसन वेरी केयरफुली, इस सवाल को आपने ज़ीरो और पाई की अगर बात करें, इन दो ऑप्शन को आप आराम से रिजेक्ट कर सकते हैं। इसकी मैक्स की बात हो रही है, एक्स को आप zero, pi by two, pi by four जो अच्छे अच्छे एंगल हैं वो रखिए, रखते ही ये दोनों ऑप्शन रिजेक्ट हो जाएंगे। Using x equal to zero, pi by four, pi by two. Am I clear? Options reject भी करने हो सकते हैं। आपको पता है कि दोस्त दो सिमिलर है, उनमें से आंसर आना है। अब यहाँ शैतानी की जेई में उन्होंने ये दो आपस में सिमिलर दिए और ये दो आपस में सिमिलर, तो आपको रिजेक्ट करना आना चाहिए। मैक्स वैल्यू पूछी है, एक्स जीरो से पाई है, तो एक्स को zero, pi by two, pi by four जो अच्छे एंगल है रखिए और इनकी वैल्यू निकालिए। जो वैल्यूज आएंगी वहां से आपको दिख जाएगा कि ये दोनों पक्के से गलत हैं, तो बचेंगे ये दोनों। अब इनमें से आपको एक तुक्का मारना है। तो आओ अब आपके तुक्के की बारी। अगर इसकी बात करें, जिफ और मॉड बैठा है, जिसका तो स्ट्रॉन्ग है वो सॉल्व करेगा, जिसका स्ट्रॉन्ग नहीं है और एंड में टाइम बहुत थोड़ा बचा है उसने इसमें से आंसर मार्क करना है। माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी एंड माइनस इन्फिनिटी से वन। कायदे से आई विल स्ट्रांगली सजेस्ट एक बार आप वन के आगे के जो नंबर्स हैं उनको यहाँ पे रख के थोड़ा बिहेवियर चेक करें, एक्स को टू थ्री फोर लेके हल्का सा चेक करें कि क्या हो रहा है। अगर वो भी टाइम नहीं बचा तो आप क्या करेंगे, इनमें से एक तुक्का और इनमें से दूसरा तुक्का। तो आपके आंसर आपने लिख दिए हैं डी और सी, आ सी और ए है, यहां पे गलती कर गए, यहां पे आंसर आया सी और यहां पे आंसर आया ए। देखो यहां पे आ, सी ए भी बोला हुआ है, ओ मैक्सिमम ने सी और ए ही बोला है, एक बच्चे ने डी और सी बोला, उसकी गलती हो गई। भाई देखो थोड़ा बहुत तुम्हें ना ध्यान देना पड़ेगा। अभी हम दो कर रहे हैं, दो से एक में जा रहे हैं, धीरे धीरे जहां पे जा पा रहे हैं। जैसे कि पिछले वाले में हमने इन दोनों को रिजेक्ट कर दिया था, उससे पिछले वाले में नाइदर और ऑल वाले में नाइदर को भी रिजेक्ट कर दिया था। तो फर्दर फर्दर रिफाइन करते जाएंगे, आपको एक टेम्परामेंट मेंटेन करना होगा। ये दो हैं, अब इनमें से क्या मैं किसी और को फर्दर रिजेक्ट कर सकता हूं, ये हमें सीखना होगा।
अब इस सवाल को देखो, अच्छा खासा बड़ा सवाल पर सॉल्विंग में बहुत आसान। आंसर जो आने वाला है यहाँ पे देखेंगे अगर तो 16 और माइनस सिक्सटीन सिमिलर हैं, तो मुझे ये तो पता कि आंसर मेरा इनमें से कुछ आने वाला है। इस सवाल को अगर मैं सॉल्व कर पाऊंगा, मैं पक्के से सॉल्व करूंगा, क्योंकि ये सवाल मुझे पता है कि मुझे श्योर शॉट आता है। सवाल पढ़िए, बी पता है, एडजॉइंट ऑफ ए, डिटर्मिनेंट पता है और इसको मल्टीप्लाई करके पूछा गया है। तो सर्टेनली मैं इसका एडजॉइंट बी जो है एडजॉइंट ऑफ ए है, तो इसका डिटर्मिनेंट, डिटर्मिनेंट ए का स्क्वायर होगा, वहां से अल्फा मिलेगा, अल्फा को यहां रख के सॉल्व करूंगा, तो ये क्वेश्चन सॉल्व करने वाला है। बट मान लो आपके पास बचे एंड में थर्टी सेकेंड्स, थर्टी सेकेंड में शायद ये सॉल्व ना हो पाए और इस क्वेश्चन को आप छोड़ना नहीं चाहेंगे क्योंकि इस क्वेश्चन को बाकी सारे बच्चे करके आएंगे। तो अगर मुझे इसमें मार्क करना होगा तो इन दोनों में से मैं एक आंसर मार्क कर दूंगा। ओके, अब आते हैं इधर, एक अच्छा खासा बड़ा इंटीग्रल, बट हम मैथमेटिक्स स्टूडेंट हैं, हमें पता है जीरो से वन लिमिट एक्सपोनेंशियल बैठा है। जब भी एक्सपोनेंशियल आता है भैया किंग रूल जो है लगाने के बाद जब ऐड करते हैं तो एक्सपोनेंशियल की पूरी टर्म कट जाती है। तो अगर तो मैं कॉन्फिडेंट हूं, मेरे पास टाइम है, मैं इस पर किंग रूल लगा के सॉल्व करना चाहूंगा। बट अगर टाइम नहीं बचा तो मैं यहां पे इन दोनों में से आंसर को मार्क करना चाहूंगा। एम आई करेक्ट? बोल दो फटाफट। वेरी गुड। तो आओ देखें इनमें से कौन से आंसर सही थे। इसका आंसर डी था और इसका आंसर ए था। वैसे तो चलो आ, चलो ठीक है, ऐसे ही रखते हैं अभी। ओके, एक इसमें और लॉजिक है वो मैं आगे जाके बताता हूँ। तो हमें ये पता लगा कि जो सिमिलर ऑप्शंस होते हैं उनमें से एक आंसर सही होता है, बाकी जो दो ऑप्शन होते हैं सिर्फ डिस्ट्रैक्ट करने के लिए आपको दिए जाते हैं, उसका और कोई रोल नहीं होता। बहुत बढ़िया। अब आते हैं और बहुत सारे सवाल जहां पे मैं प्रूव करने वाला हूं कि हर बार ऐसा ही होता है। आंसर देखिए डी है, माइनस एट, फोर और माइनस फोर सिमिलर थे, इन्हीं में से एक आना था, आंसर डी आया। यहां पे देखिए इनमें से कौन से दो सिमिलर दिख रहे हैं? सर यूनिक और यूनिक सिमिलर दिख रहे हैं, तो इन्हीं में से एक आना चाहिए था, आंसर सी आया है। यहां मैं वो सारे सवाल लेके आया हूं जहां पे भी ऐसा हो रहा था, so that you get to know कि ऐसा सिर्फ दो तीन क्वेश्चन नहीं, हर बार होता है। अनदर क्वेश्चन देखिए, यहां पे बोला गया एरिया बताइए। इनमें से मुझे पता है कि ये तो पक्के से गलत है, इन तीन में से कोई भी हो सकता था। इन तीन में फर्दर शॉर्ट लिस्टिंग करना मैं सजेस्ट नहीं करूंगा, मतलब इसको तुक्का मारना सजेस्ट नहीं करूंगा, क्योंकि मैं सिर्फ एक ऑप्शन को रिजेक्ट कर पा रहा हूं, तीन आपस में भिड़ रहे हैं, तो या तो सॉल्व करूंगा या तुक्का मारना सजेस्ट नहीं करूंगा, क्योंकि यहां पे प्रोबेबिलिटी बहुत ही कम हो गई है, बहुत ही कम हो गई है। अब इधर देखिए, यहां पे ये दोनों आपस में सिमिलर हैं, डू यू एग्री? ये दोनों सिमिलर हैं और ये दोनों अलग से बैठे हैं, तो आंसर बी और सी में से होना चाहिए था, आंसर आ गया बी।
ये कंसेप्ट सबको समझ आ गया? बोल दो फटाफट, लिख के दे रहा हूं। एक तो टेस्ट लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए, चाहे वहीं पे अप्लाई करके देख लेना। वो टेस्ट भी मैंने पी वाई क्यू से ही बनाया, 2022, 21, 20 उन्हीं से बनाया हुआ है, राइट। चाहे तो अपना जो मॉक टेस्ट देते हो उसमें आज ही इस चीज़ को लगा के देखना, तुम्हारे अगर 40 मार्क्स ऐड हो गए तो मुझे कमेंट बता के जाना, नहीं हुए तो भी बता के जाना। एंड आई बेट यू 90% से ज़्यादा बच्चे कहेंगे कि उनके मार्क्स 40 या 50 ऐड हुए हैं। द ओनली थिंग इज थोड़ा सा केयरफुल होना है। दो शॉर्ट लिस्ट हो गए हैं, उसके बाद थोड़ा सा मैथ मुझे आता है, उन दोनों में से अगर एक और को मैं रिजेक्ट कर दूं कुछ दिमाग लगा के एक्स को पुट करके, देन प्रोबेबिलिटी 1 हो जाती, क्योंकि फिर एक ही बचता है। ओके, देन बहुत सारे सवाल यहां पे देखो, ये दोनों सिमिलर थे, आंसर आया डी। यहां पे देखो 64 माइनस 64 सिमिलर थे, आंसर आया सी। हमेशा जो दो सिमिलर ऑप्शन होंगे आंसर उन्हीं में से एक आने वाला है। अब ये देखिए आंसर, ये देखो ये बिल्कुल सिमिलर बैठे हैं, ये दोनों अलग से बैठे हैं, तो आंसर इनमें से कुछ आना था, आंसर आया डी। यहां देखिए, यहां पे ये दोनों सिमिलर दिख रहे हैं, आंसर आ गया ए। सच बता दो एक बार चैट में, क्या तुम मेरा पर्पस समझ रहे हो ये सारे क्वेश्चन दिखाने का कि ऐसा एक बार नहीं हर बार हुआ है। कम से कम अगर आप 20 क्वेश्चन उठाओगे उनमें 18 या 19 बार यही होगा, एक या दो बार नहीं होगा, क्योंकि at the end of day this is a tukka strategy. तो you can optimise always, but वो पॉइंट समथिंग का रिस्क तो हमेशा रहेगा। यस, क्या बात है sir, very good, God bless you जवानों, खुश रहो। तो ये आपका आ गया आंसर। नाउ सिमिलरली अब आता है ब्लाइंड तुक्का एंड लॉजिकल तुक्का। देखो एक चीज क्लियर कि अब तक हमने जितना पढ़ा पूरे का पूरा, उसमें हम हर बार दो ऑप्शंस तक तो पहुंच पा रहे हैं, यस और नो? हर बार दो ऑप्शन तक पहुंच रहे हैं, यस और नो बता दो। आपने जितने भी तुक्के अब तक मारे हैं हमेशा दो में मारे हैं, चार में नहीं मारे। तो वन बाय फोर तो आप नहीं कर रहे, एटलीस्ट वन बाय टू ही कर रहे हैं आप। अब बात है कि हमें उस वन बाय टू में ब्लाइंड नहीं जाना, ये नहीं करना जय श्री राम जय श्री राम या Ram Sita Ram Sita, does she love me does she not, वो नहीं करना। अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो ये नहीं करना, हे माता रानी ये नहीं करना, <laughs> राइट। वहां पे आपको थोड़ा सा लॉजिकल होना है। लॉजिकल का मतलब क्या होता है? Number one, try to use some results. भैया मेरी सॉल्विंग अगर थोड़ी कमजोर भी है, रिजल्ट्स तो याद है। हाँ जी sir. Try to reject using particular x, particular value of x.
Mind my words, I said reject and not accept. आप जब भी एक पर्टिकुलर एक्स पुट करके ऑप्शंस को चेक करते हैं तो जो ऑप्शन मैच नहीं कर रही है वो पक्के से गलत है। जो मैच कर गई that need not be correct, क्योंकि एक एक्स की वैल्यू से मैच होने पे ये प्रूव नहीं होता कि हर एक एक्स की वैल्यू से मैच कर जाएगा। बट अगर एक भी एक्स की वैल्यू पे मैच नहीं हुआ वो पक्के से गलत आंसर है, क्योंकि सही वाला तो हर बार मैच करता। गॉट इट? तो यानी कि आपको पर्टिकुलर एक्स की वैल्यू को यूज करके रिजेक्ट करना, जैसे वो साइन थ्री एक्स वाला सवाल हमने पहले किया, एक्स को zero pi by two pi by four रख के चेक किया था। और जितने रिजल्ट आपको आते हैं एटलीस्ट आप उनको अप्लाई करिए। रिजल्ट से मेरा मतलब था जैसे कि ये वाला रिजल्ट हमने यूज़ किया था, यस और नो। यहाँ पे हमें पता था कि अगर मैं इस सवाल में इसको अगर मैं नहीं जानता, मान लो मुझे ये सॉल्व करना नहीं आ रहा, पर मुझे पता नाइदर और बोथ बैठे हैं, तो आंसर तो इन्हीं में से आना था, तो आप इस वाले में रिजल्ट यूज कर सकते थे, जो कि हमने देखा कि भैया x power n minus y power n is divisible by x minus y, x minus y which is 24। तो एक नंबर अगर 24 से डिविजिबल है तो वो ऑब्वियसली बात है 8 से भी डिविजिबल है, तो ये तो करेक्ट है। और मैं यहां तक शॉर्ट लिस्ट पहले कर चुका था, तो अब मैंने नाइदर को क्रॉस किया और हंस आंसर लिखा, सॉरी हाँ आंसर लिखा, ओए उल्टा कर दिया क्या मैंने, हाँ आंसर लिखा डी, बिल्कुल सही। तो यूज अपने रिजल्ट्स, रिजल्ट आपको सारे मैंने यहाँ पे रिवाइज भी कराए, कंसेप्ट भी रिवाइज किए। दो के बाद रिजल्ट या एक्स की पर्टिकुलर वैल्यू को लेकर आपको ऑप्शंस को रिजेक्ट करना आना चाहिए। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक। तो ये सारी चीजें अगर आपको आती हैं तो बिलीव मी आप 10 क्वेश्चन मिनिमम ठीक करके आएंगे पीसीएम के पेपर में। ये जो पीडीएफ है मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा, टेलीग्राम पे डाल दूंगा। टेलीग्राम ज़रूर ज्वाइन करो क्योंकि वहाँ पे हम सारी इन्फॉर्मेशन पहले देते हैं। जितने भी सॉल्विंग सेशन होने वाले होते हैं उनका पीडीएफ पहले मैं टेलीग्राम पे दे देता हूँ कि ये क्वेश्चन मैं डिस्कस करने वाला हूँ यूट्यूब पे अगले दिन, तो बच्चे सॉल्व करते हैं और फिर यूट्यूब पे आके देखते हैं ताकि वो लर्निंग बेटर कर पाएँ, राइट। और हाँ, आज जो भी मॉक टेस्ट दोगे उसके बाद इन चीज़ों को यूज़ करना है जिस तरीके से बताया शुरू से एंड तक, आधा मत देखना, आधे का कोई फ़ायदा नहीं होगा। पूरा देख के जो जो तरीके बताए हैं नोट डाउन करके वहाँ पे अटेम्प्ट करिएगा और कमेंट में सच्चाई से दिल पे हाथ रख के बताना कितने मार्क्स का फ़ायदा हुआ। मैंने लास्ट ईयर भी किया था, आप उसके कमेंट पढ़ सकते हैं, कमेंट्स में दिख जाएगा एवरी स्टूडेंट रोट कि भैया 32, 35, 38, 40, 42 ऐसे मार्क्स का उनको फ़ायदा हुआ नेट जब उन्होंने इस स्ट्रेटजी को फॉलो किया। तो भैया प्लीज़ आप इसको कायदे से फॉलो करिए एंड तुक्का कब मारना है ये ज़रूरी है। अगर जो आपका टारगेट स्कोर है वो पहले से अचीव्ड है, तुक्का नहीं मारना। अब वो अचीव्ड हुआ नहीं हुआ वो पता लगेगा अटैम्प्ट ख़त्म करने के बाद, पेपर पूरा सॉल्व करने के बाद। लास्ट में जाके डिसाइड करना है कि मेरे को कितने तुक्के की ज़रूरत है या कितना मैं अफोर्ड कर सकता हूँ, और फिर इन तरीकों के मुताबिक तुक्का मारना है आपने। ठीक है, God bless you, love you very much. जल्दी मिलते हैं, टेक केयर।